मेरा परणाम को आप लोग बिन बिन देवी देवताओं की साधना करते हैं। अनेकों मंतरों को रड़ने का प्रियतन करते हैं। वोग देवी देवताओं की पूजा करते हो, वोग सिस्तानों के उपर जाते हो, आप जितना परियास हो सकता है, उतना करते हो, लेकिन आप लोग साथना के विशे में, परमात्मा के विशे में, ध्यान के विशे में, उस प्रमतत्त्तव के विशे में, आप लोग कुछ भी न दोब लोगां कुछ नहीं जानते, वोगिंपसे हुए हैं, आपको साधना से दूर ले जाने का प्रियाश कर रहे हैं, यह नहीं है, मंत्रों कि उन कुछ भाह नहीं होगा Hi यह नहीं है, कि आप उनकी साधना करोगे तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा लेकिन प्रमात्मा नहीं मिलेगा, प्रमात्मा का ये रास्ता नहीं है, प्रमात्मा का रास्ता इससे बिल्कुल विपरीत है, जितने भी आउतार हुए, जितने भी महत्मा हुए, सब ने अपने अपने मारक दिखाए, और एक बात और आप गहराई से सोचना, हर को ये कहता है, कि ये जितने भी रास्टे हैं, सब परमात्मा की ओर जाते हैं, जितने भी दर्म के मारग हैं, सब परमात्मा की ओर जाते हैं, और सब उसी की ओर दोड़ रहे हैं, सब को उसी के अंदर पहुंच जाना है, सब वहीं पहुंच जाओगे, किसी भी मंतर से शुर कर लो जाना तो प्रमात्मा के ही पास है किसी भी देवी देवता की साथ ना कर लो पहुंचना तो उनी की पास है एक नए तिनीस जनम में पहुंच जाएंगे अगले जनम में पहुंच जाएंगे लेकिन ऐसा फिल्कुल भी संभव नहीं है इसके बिल्कुल विपरीत बात है उल्टी बात है, आप विचार भी नहीं कर सकते। आप उस प्रमात्मा से दूर जा रहे हैं। जितने भी देवी देवताओं की एसाद ना कर रहे हैं। उतना ही प्रमात्मा से दूरी बढ़ती जा रही है। एक जनम में to क्या, भाजार लाफयोत जनमों में भی आप उस तक नहीं पहुंच सकते, क्योंकि प्रमातमा का तो मारग इस अलग है, इसे कैसे कोई पहुंच सकता है, कोई भी मंतर अटने लगता, ऐसे कैसे पहुंच जाएंगे, कोई भी छोटी मोटी सिद्धी हो जाए, तो ऐसे कैसे आप राक्त कर लेंगे, ऐसा नहीं हो सकता, ये रास्ता बिलकुल अलग है, ये खेल ही अलग है, लेकिन हमारे जो आए, शंत मात्मा, रिशी मुनी, मैं कभी के बारे में देख रहा था, वो कहके चले गए कि मैं दोबारा से आउगा, फिर रास्ता दिखाँगा, अरे जब दोबारा आओगे, क्या पता आओगे, ना ओगे, आओगे तो कितने अजारों नापों रस्माद आओगे, तब तक इस पर तो भी कोई कुन समालेगा, क्या आ आओगे, तो सत लोग तक ही तो पहुंचोगी, उससे आगे नहीं हो सकती, वैकुंठ लोग के जोवाशी उनकी वैकुंठ तक ही तो पहुंचोगी, उससे आगे नहीं हो सकती, जितने भी नाम आपने सुने हैं, सबके आप ये समझो, जितने भी लोग हैं, आप चाहे देव कोई देवताओं की साधना करो चाहिए उनकी साधना करो इतना सांतर है ये लोगे के पिंजरे हैं वो सोने के पिंजरे हैं इसे ज्यादा कोई अंतर नहीं है और इसे ज्यादा अंतर हो भी नहीं सकता आपकी समझ में जब तक आएगी तब तक ये जीवन बीद जाएगा आप स साधना की सोचते रहते हो, नए आपको साधना का रास्ता पता है, आपको कोई साधना करवाने का पर्यास करता है, आप रस जाते हो, अरे देवी की पूजा नहीं की, अरे वहां नहीं की अपकी बार, अरे हमारे कुल देवता ने रूट जाएं, हमारे पितर नराज हो जाएं, अरे हमारे तो गने दोस हैं वो हो जाए हमेशाथ नाशी क्या मतलब है यह तो छोटे-छोटे कारिये हैं प्रमात्मा प्रम्तत तो एक अलग ताकत है वो एक अलग बहचान है वो एक अलग सब्दी है जो प्रतेक जीव के अंदर बास करता है आपने कभी अपने संतों से कुछ पूछने का कुछ खोजने का प्रियास किया है बिल्कुल भी नहीं किया बस जो बोल दिया वो मान लिया और आगे निकल लिये बोलते रहते हैं बड़े-बड़े महात्मा बड़े-बड़े संत मैंने देखा बड़ा नजदीक से बोलते रहते हैं काम के उपर करोद के उपर मोग के उपर, लोग के उपर, विशेवासनाओं के उपर, संसार के उपर, धनसंपत्ती के उपर, बोलते रहते हैं, और आप सुनते रहते हो, सुनकर के आ जाते हो, वो बोलते हो कि अरे ये तो बड़ा अच्छा बोलता है, और जो महात्मा जो वस्तरदार्ण करके, और महिला को जो अच्छी बुरी गालियां देता रहता है उनके पीछलों भागने लगते रहे तो महिलाओं से बड़ा दूर रहता है इसके अंदर तो बड़ी दूरी है बड़ा तपस्वी होगा अरे कहां भज गया आप लोग वो कुछ भी नहीं जानते वह एक इंदरी के वस हो गए ह उन्हें ये भी नहीं पता की कैसे बर्मचुरिय का पालंग किया जाता है। और बर्मचुरिय से भी आप महेर लोग तक दा सकते हैं महेर लोग से आगे नहीं जापाएंगे वही रोक दिये जाओगे। अगर कभी किसी जनम में आपने कोई किसी परकार का करम किया हो, किसी परकार की साधना इस जनम में, कई बार ऐसा होता अपने आप एक उडली जागरण सुरू हो जाता है, कई बार होता इस परकार का, अपने आप या आदमा जागरत होने लगती है, बहुत बार हो जाता है, लेकिन ये वो साधना अलग है, कुम सी साधना का मैं जिकर कर रहा हूँ, आप सोज नहीं सकते, मैं उस साधना की बोल रहा हूँ, जो सब लोक, लोकांतर से प्रे है, जिसमें सत लोक से भी प्रे है, गो लोक से भी प्रे है, वैकुंग से भी प्रे है, शिव लोक से भी प्रे ह ब्रम लोक से ले करके और गो लोक तक जितने भी नाम है जिस लोक से जो भी आएगा जितना तत्व ले करके आएगा जितनी कलाएं ले करके आएगा जितना जो कुछ भी ले करके आएगा वो सिमित है बिल्कुल सिमित है सब कुछे अगर आप सोचों की प्रमात्मा की प्राप्ति हो जाएगी वो ये ग्यान अपने लोग का तो बड़न कर देगा, अपने लोग तक का रास्ता तो जीवों को दिखा देगा, लेकिन उस प्रम्तत्तों के लोग तक का रास्ता वो नहीं दिखा सकता, क्या अपने कभी अपने आत्मा को बढ़ाय नहीं जा सकता, बढ़ाय नहीं जा सकता, जलाय नहीं जा सकता, कुछ भी नहीं किया जा सकता, तो ये परमात्मा से अलग कैसे हुई, किस परकार से इसको अलग किया गया, काट करके किया गया, तोड करके किया गया, किस परकार से उखाड करके किया गया, य या कभी आपने सोचा है कि इस परकार के भी सवाल हो सकते हैं, आप आधात्मिक जीवन नहीं जी रहे हैं, बस भाग रहे हैं, एक दोड़ चली हुई है, अरे उसके तो लाकों सिस्षे हैं, मैं भी उनी का सिस्षे बनूगा, कुछ जाने ना जाने, कुछ समझे ना समझे, कु ज्यादा लोग जुरे हुए हों, ज्यादा लोग जानते हों और अच्छा सा अच्छे से वस्तर धाण कर लिये हों, और बड़ी-बड़ी बाते करने वाला हो गया गुरू, बड़ाशान सात्रीकास तो गुरू बनने का, लेकिन जो स्वाल किये जाते हैं, हल्चल मच जाती बड़े बड़े योगी मोर हो जाते हैं, उनका स्वास बंद हो जाता है, जवाब नहीं होता, आप खौज करके देखिए, आप पूछ करके देखिए, आप मिल करके देखिए, प्रसंतों की दिये, क्या आपने कभी पूछा आपने गुरु से, कि जिसके कान, जिसको सुनाई ने दे, जो वहरा हो, जिसको दिखाई ने दे, जिसकी वाणी ना हो, उसको किस प्रकार से आप नाम दोगे, कैसे ग्यान कराओगे, उस जीव का कैसे कल्यान होगा, किस प्रकार से किया जा सकता है, क्या आपने कभी पूछा इस अपने गुरु स से इस सवाल का उतर आपने नहीं पूछा आप बस वहीं भसे हुए हो तेरा मेरा के अंदर कैसा ये सिस्टम चला हुआ है आप उस आधातम से इतने दूर चलें गए हो कि आपको ग्यान का भी हो नहीं है आपको रास्ते का भी मालूम नहीं है आप कोई विश्वकुंठ लोग क कोई बात करें तो बड़ी मानने लगते हो इन बातों के अंदर इतने बूरी तरह भस दे हो कि ये बात इतनी बुति के अंदर इतनी विजलीत कर दिया इन्होंने सब कुछ सारा सिस्टम ही खराब कर दिया आपके पास ने साधना है ने ध्यान है ने प्रमात्मा का मारग है ने कोई आप पे पास युपती है, ने आप पहुँच सकते, आप जिस रास्ते पर चल रहे हो, जिस प्रकार से चल रहे हो, चाहे लाखों जनम हो जाएं, चाहे करोडों जनम हो जाएं, आप प्रमात्मा से दूर जाओगे, नजदिक नहीं आओगे, वो प्रमात्म तद तो अ अलग है बिल्कुल, आप उसे समझने का प्रियतन कीजिए, क्योंकि वो समझ से भी प्रे है, हर कोई कहता है, मन बुद्धी से प्रे है प्रमात्मा, हर कोई कहता है, कि पांचों तत्तों से प्रे है प्रमात्मा, लेकिन कहते हैं समझते नहीं हैं, समझते हैं मानते नहीं हैं, क आईसे उस परमातमा की ओर पढ़ने की कोशिश की दिये। अगर आप उसको और नहीं पढ़ पाए। अगर परमात Il מס की तिर नहीं चलब पाए। आप ने कुछ नहीं किया। आप खोज की दिये, बिना खोज के कुछ नहीं मिलेगा, और इन सवालों के उत्तर ढूंडने का परियतन की दिये, अगर आपको इन सवालों के उत्तर नहीं मिले, तो आप समझना समर्थ के पास नहीं कौँचे हो, खोज दे रहो सवालों को, पुरुस परमातमतत्तो की पहच जब तक इन सवालों के उद्दर नहीं मिलें, तब तक आप अपना मस्तक किसी के सामने मत जुगाईए, क्योंकि पूरण प्रमात्मा के आगे, पूरण गुरु के सामने जब तक जीव नहीं जुगता, तब तक उसका कल्यान संभव नहीं हो सकता.